हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 9 जून 2019 और यह हमारी 170वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। और दोस्तों जैसे जैसे एग्जाम की डेट नजदीक आ रही है वैसे वैसे मैं कुछ जीके एमपी जीके क्वेश्चन इसमें ऐड करता जाऊंगा, तो आप इनको भी जरूर पढ़ें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किस देश ने प्रधानमंत्री मोदी को सम्मानित किया है? तो इसका सही ऑप्शन है मालदीव। हाल ही में मालदीव देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया है। दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी को मालदीव के सर्वोच्च सम्मान निशान इजुद्दीन से सम्मानित किया गया है। दोस्तों हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी मालदीव देश की यात्रा पर गए हैं, जहां पर इन्हें यह सम्मान दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें, प्रधानमंत्री मोदी जी को मालदीव के अलावा और भी देशों ने अपने सर्वोच्च सम्मान से नवाजा है। जैसे आपको कुछ नाम बता दें तो यूएई ने, यूएसए ने, साउथ अफ्रीका, फ्रांस, इजराइल और मालदीव, इन देशों ने प्रधानमंत्री मोदी को अपने सर्वोच्च सम्मान से नवाजा है। दोस्तों अब बात आई है मालदीव की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह मालदीव को दर्शाती है। मालदीव की राजधानी है माले, राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलह। मालदीव की करेंसी है मालदीवियन रुपया। तो दोस्तों इतना आपको मालदीव के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमनेस्टी इंटरनेशनल का एम्बेसडर ऑफ कॉन्साइंस अवार्ड किसने जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है ग्रेटा थनबर्ग। हाल ही में ग्रेटा थनबर्ग ने यह एम्बेसडर ऑफ कॉन्साइंस का अवार्ड जीता है। दोस्तों 16 वर्ष की यानी 16 इयर्स की ग्रेटा थनबर्ग ने ग्लोबल वार्मिंग के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए यह सम्मान या अवार्ड जीता है। दोस्तों आपको ग्रेटा थनबर्ग के बारे में बता दें, ये इनका जन्म 2003 में स्वीडन में हुआ था और इन्होंने स्वीडन की संसद के समक्ष पेरिस समझौते के मुताबिक कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए विरोध प्रदर्शन किया था, जिसके कारण ये चर्चित हुई हैं और इन्हें हाल ही में एम्बेसडर ऑफ कॉन्साइंस अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे नीति आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है राजीव कुमार। हाल ही में राजीव कुमार को नीति आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया है। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट ईयर के पुलिस एग्जाम में ये पूछा गया था कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है, तब अमिताभ घोष थे और अब हाल ही में राजीव कुमार को नीति आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें नीति आयोग का अध्यक्ष हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं और योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग किया गया है और इसी के उपाध्यक्ष हाल ही में राजीव कुमार बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतत विकास लक्ष्य लौंगिक सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसका सही ऑप्शन है 95वां, यानी पंचानवेवां स्थान हाल ही में भारत को सतत विकास लक्ष्य लौंगिक सूचकांक में दिया गया है। दोस्तों हाल ही में पहला सतत विकास लक्ष्य लौंगिक सूचकांक जारी किया गया है। इस सूचकांक में लौंगिक समानता के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए की गई प्रगति के आधार पर देशों का मूल्यांकन किया गया है। इस सूचकांक में एक सौ उनतीस देशों की सूची में भारत को पंचानवेवां स्थान प्राप्त हुआ है। दोस्तों इस सूची में पहले स्थान पर है डेनमार्क, दूसरे पर है फिनलैंड और तीसरे पर है स्वीडन। वहीं भारत पंचानवेवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में फीफा महिला वर्ल्ड कप का आयोजन किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है फ्रांस। हाल ही में फ्रांस में महिला फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों 7 जून 2019 को फीफा महिला वर्ल्ड कप 2019 की फ्रांस में शुरुआत हुई है। यह एक महीने तक चलेगा। दोस्तों इसमें विश्व की France, America, Germany, England, Canada, Australia, Netherland, Japan, Sweden, Brazil, Spain, Norway जैसी बहुत बड़ी कंट्री हिस्सा ले रही हैं, जो बेस्ट फुटबॉल में बेस्ट टीमें हैं, इसमें हिस्सा ले रही हैं। दोस्तों आपको फीफा के बारे में बता दें, फीफा विश्व की प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिताओं में से का आयोजन करता है। फीफा की स्थापना 1904 में की गई थी। इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर ज्यूरिख में है। तो आपको याद रखना है फीफा के बारे में और फीफा महिला वर्ल्ड कप का आयोजन फ्रांस में हाल ही में शुरू हुआ है। नेक्स्ट दोस्तों अब बात आई है फ्रांस की, तो आपको मैप में फ्रांस के बारे में बता दें। मैप में ये जगह फ्रांस को दर्शाती है। फ्रांस की राजधानी है पेरिस और करेंसी है यूरो। फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमानुएल मैक्रोन। तो इतना आपको फ्रांस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिजनी मोहम्मद बंदे को संयुक्त राष्ट्र की महासभा का किस सत्र का अध्यक्ष चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है चौहत्तरवीं। हाल ही में तिजनी मोहम्मद बंदे को चौहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र की महासभा का अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों, ये नाइजीरिया के रहने वाले हैं और संयुक्त राष्ट्र में नाइजीरिया के एम्बेसडर हैं। ये सितंबर 2019 में इक्वाडोर की मारिया फर्नांडा एस्पिनोसा की जगह लेंगे। दोस्तों, अब बात आई है संयुक्त राष्ट्र की, तो आपको बता दें संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 1945 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। तो आपको इसके बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे अलीराजपुर का कलेक्टर बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सुरभि गुप्ता। हाल ही में सुरभि गुप्ता को अलीराजपुर का कलेक्टर बनाया गया है। दोस्तों, स्क्रीन पर कुछ और नाम आपको दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी आपको बता दें। तो दोस्तों, अक्षय कुमार सिंह को निवाड़ी का कलेक्टर बनाया गया है, जो हाल ही में Madhya Pradesh का नवीनतम जिला बना है। करमवीर सिंह को पन्ना का कलेक्टर बनाया गया है और तरुण राठी को इन्हें दमोह का कलेक्टर बनाया गया है। तो इन चारों के बारे में आपको इतना याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है अलीराजपुर की, तो आपको मैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट अलीराजपुर के बारे में बता दें। दोस्तों, अलीराजपुर को झाबुआ जिले से 17 मई 2008 को विभाजित कर अलग जिला बनाया गया था। अलीराजपुर में महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद की जन्म स्थली है, जिसे हम भावरा गांव से जानते थे, लेकिन 2007 में इसका नाम बदलकर चंद्रशेखर आजाद नगर रख दिया गया है। दोस्तों, भीलों की प्रसिद्ध भगोरिया नृत्य अलीराजपुर जिले में ही होता है। जनगणना 2011 के अनुसार यह न्यूनतम साक्षर जिला है। काष्ठ कला के लिए प्रसिद्ध है अलीराजपुर। तो दोस्तों, इतना आपको अलीराजपुर के बारे में याद रखना है। एक और दोस्तों, जोबट मान उद्देश्य बहुपरियोजना अलीराजपुर जिले में ही चल रही है। तो इतना आपको अलीराजपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसका जन्म Madhya Pradesh के ग्वालियर में हुआ था? तो इसका सही ऑप्शन है जावेद अख्तर। जावेद अख्तर का जन्म Madhya Pradesh के ग्वालियर में हुआ है। दोस्तों, ये प्रसिद्ध कहानीकार और गीतकार हैं। अब दोस्तों, स्क्रीन पर कुछ और नाम आपको दिख रहे हैं, इनको भी बता दें। तो राहुल द्रविड़ का जन्म Madhya Pradesh के इंदौर में हुआ है। वहीं सलमान खान का जन्म इंदौर में हुआ है और लता मंगेशकर का जन्म भी इंदौर में ही हुआ है। आपको बता दें, राहुल द्रविड़ एक प्रसिद्ध क्रिकेटर हैं, सलमान खान प्रसिद्ध अभिनेता हैं और स्वर कोकिला के नाम से प्रसिद्ध लता मंगेशकर भी Madhya Pradesh के इंदौर में इनका जन्म हुआ है। तो इनके बारे में आपको चारों के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरोद का आविष्कार किसे माना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है अमजद अली खान। अमजद अली खान को सरोद का आविष्कारक माना जाता है। दोस्तों, आपको बता दें, अमजद अली खान ग्वालियर घराने से संबंध रखते हैं और इन्हें सरोद का आविष्कारक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उज्जैन को प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? तो इसका सही ऑप्शन ये चारों हैं। इन चारों नाम से उज्जैन को प्राचीन काल में जाना जाता था। दोस्तों, इसके अलावा उज्जैन को और किस नाम से जाना जाता था तो इसके बारे में भी आपको बता दें तो कुशस्थली, अमरावती, कनक श्रृंगा, विशाला, चूड़ीमणि, उज्जैन और नपतेरी नगरी, इन सभी नामों से भी उज्जैन को जाना जाता था। प्रतिकल्पा, अवंतिका, उज्जैनी और पद्मावती, इन नाम से भी उज्जैन को जाना जाता था। तो आपको इसके बारे में इतना याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है उज्जैन की, तो आपको उज्जैन के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। दोस्तों, क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है उज्जैन। भारत का ग्रीनविच और मंगल की जन्म स्थली के नाम से उज्जैन को जाना जाता है। दोस्तों, रुद्रसागर झील में न्याय स्थल अवस्थित किया गया है उज्जैन में। दोस्तों, शून्य का प्रथम बार उपयोग उज्जैन में किया गया था ब्रह्मगुप्त के द्वारा। उज्जैन में प्रति बारह वर्ष में कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। उज्जैन में जंतर मंतर की स्थापना राजा जयसिंह द्वितीय द्वारा 1720 में की गई थी। दोस्तों, शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग की स्थापना भी उज्जैन में ही की गई है। दोस्तों, एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र भी उज्जैन में ही लगाया गया है। तो इतना आपको उज्जैन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में दीनदयाल समर्थ योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो इसका सही ऑप्शन है 25 सितंबर 2004 को। 25 सितंबर 2004 को Madhya Pradesh में दीनदयाल समर्थ योजना की शुरुआत की गई थी। दोस्तों, इसका उद्देश्य प्रदेश में मानसिक और शारीरिक रूप से निशक्त लोगों को समाज की मुख्य धारा से जोड़ना है और उन्हें हर प्रकार से सक्षम बनाना है। दोस्तों, इस योजना से निशक्त लोगों के लिए शिक्षा और रोजगार के लिए विशेष प्रावधान किया गया है। अब दोस्तों, बात आई है दीनदयाल नाम की, तो आपको बता दें कुछ और योजनाएँ दीनदयाल नाम से जुड़ी हैं जिनकी शुरुआत भी 25 सितंबर 2004 में की गई थी, तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। तो 25 सितंबर 2004 को दीनदयाल समर्थ योजना के अलावा दीनदयाल गोकुल ग्राम योजना भी की गई थी। दीनदयाल चलित अस्पताल योजना की भी शुरुआत इसी दिन की गई थी।
दीनदयाल अंत्योदय उपचार योजना की शुरुआत भी 25 सितंबर 2004 में की गई थी। दीनदयाल रोजगार योजना की भी शुरुआत 25 सितंबर 2004 में की गई थी। तो इन योजनाओं के अलावा जो नाम मैंने आपको बताए हैं, इन सभी योजनाओं की शुरुआत भी 25 सितंबर 2004 में की गई थी। तो इतना आपको इनके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का मध्य बिंदु कौन सा जिला है? तो इसका सही ऑप्शन है बैतूल। बैतूल भारत का मध्य बिंदु वाला जिला है जो Madhya Pradesh में है। दोस्तों अब बात आई है बैतूल की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बैतूल के बारे में बता दें। नर्मदापुरम संभाग का एक जिला है बैतूल। भैंसदेही में प्राचीन शिव मंदिर और मुक्तगिरी में प्राचीन जैन तीर्थ स्थल स्थित है। दोस्तों मुल्ताई ताप्ती नदी का उद्गम स्थल बैतूल जिले में ही है। घोड़ा डोंगरी में, में जंगल सत्याग्रह किया गया था। दोस्तों प्रदेश का पहला टिश्यू कल्चर लैब भी यहीं पर बनाया गया है। भोपाली का मेला भी बैतूल में ही लगता है। दोस्तों बैतूल में प्रमुख तीन गुफाएं हैं और इनके नाम है महादेव, पर्वत और गए कोथा। सरणी में धर्म थर्मल पावर प्लांट की स्थापना की गई है। तो इतना आपको बैतूल के बारे में याद रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, Madhya Pradesh सरकार अनाथों और बुजुर्गों के लिए किन शहरों में कंपोजिट भवन बनाएगी? तो इसका सही ऑप्शन था चारों शहर, भोपाल, इंदौर, जबलपुर और ग्वालियर। इन चारों शहरों में Madhya Pradesh सरकार अनाथों और बुजुर्गों के लिए शहरों में कंपोजिट भवन बनाएगी। दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंदिर को शुद्धता का टैग भोग के लिए दिया गया है? तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का इंतजार करेंगे। तो दोस्तों आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों पर्यावरण को देखते हुए हफ्ते में कम से कम एक पेड़ आप अवश्य लगाएं। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।